Hello everyone, आज हम लोग फाइंड आउट करेंगे fixed end moment for the UVL case, जो कि हम लोग पहले क्या कंप्लीट कर चुके हैं for point load and for UDL case हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज हम लोग देखेंगे किसके लिए, फॉर UVL केस। ठीक है, तो UVL केस में मोस्ट इंपॉर्टेंटली हम लोग क्या स्टेप्स को फॉलो करेंगे, तो हम लोग फाइंड आउट करेंगे द Fixed End Moment. तो fixed end moment find out करने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे यहाँ पे area moment method का। सो area moment method का यूज़ करने के लिए we have to follow certain steps. तो पहला स्टेप हमने बहुत शॉर्ट में बता रखा है। पहले क्या करना है आपको, एक Bending moment Diagram ड्रॉ करना है। किसका, जो केसेस बनेंगे ना उसका। जैसे अगर हम बात करें तो हम लोग दो स्टेप जो फॉलो किए हैं पहले दो वीडियोस में जो हमने बता रखा है। पहले क्या बता रखा है, as a simply supported beam. ठीक है, ये क्या, ये क्या कर सकता है, हम लोग उसको ऐसे स्प्लिट कर सकते हैं as a simply supported beam and as a couple. ठीक है, यहाँ पे देख रहे हैं दो रिएक्शन अपवर्ड फोर्स लगेंगे और एक यहाँ पे कपल एक्ट कर रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, Bending moment Diagram ड्रॉ करेंगे। किसके किसके लिए, तो यहाँ पे लिख देते हैं for S, for simply supported beam and for couple. ठीक है, कपल के लिए भी है, हम लोग यहाँ पे Bending moment Diagram को ड्रॉ करेंगे। अब जब Bending moment Diagram जब ड्रॉ हो जाए तो ड्रॉ करने के बाद क्या करना है, हमें क्या करना है, एरिया फाइंड करना है। किसका, Bending moment Diagram का एरिया फाइंड आउट करना है और moment of Bending moment Diagram हमको, हम लोगों को फाइंड आउट करना है। ठीक है, and third step will be the generate equation and solve them. In Bending moment Diagram से एक इक्वेशन निकलेगा और एक moment of Bending moment Diagram से एक इक्वेशन निकलेगा। आप दोनों को सॉल्व करेंगे, उसके बाद आपको क्या फाइंड आउट हो जाएगा, fixed end moments M F A B and M F B A. So finally हम लोग क्या बना सकते हैं, Bending moment Diagram. ठीक है, सबसे पहली बात, अगर यहाँ पे आपने पहले वाला वीडियोस अगर नहीं देखा है, हमने यहाँ पे डायरेक्ट लिख रखा है, क्या लिख रखा है, how to draw the shear force diagram. As you can see this is the shear force diagram for the UVL case for the simply supported case. ठीक है, अगर आपको नहीं वो देखा हुआ है तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप वहाँ से फॉलो कर सकते हैं, या फिर आई बटन में भी हम दे देंगे, आप वहाँ से फॉलो कर सकते हैं। तो डायरेक्टली हम यहाँ पे वैल्यू को यूज़ किए हैं। आप अगर नहीं समझ पाए तो वो वीडियो पहले देखें, उसके बाद आप यहाँ पे आके समझ सकते हैं। ठीक है, तो पहली बात, ये किसका केस है, ये एक Shear Force Diagram है। किसका, for the simply supported case if UVL load is acting throughout. ठीक है, अब यहाँ पे ये Shear Force Diagram क्या है, two degree curve, two degree curve. अब इसके बाद ये जो एक्स की वैल्यू जो हमने फाइंड आउट कर रखा था वो क्या है, एल बाई रूट थ्री। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, Shear Force ज़ीरो। अब इसके बाद ये जो डायग्राम है ना, ये Bending moment Diagram है। किसका, this diagram is a Bending moment Diagram for the UVL case क्या in a simply supported beam, ठीक है। सो बेसिकली है क्या जो हमने ग्रीन बॉक्स में बना रखा, आप इसको फॉलो करें, यही है, ठीक है। This is the combination of the simply supported beam and this is the diagram of a simply supported case carrying a UVL. So UVL का Bending moment Diagram है as a simply supported case में, ठीक है। Plus, plus this is the case of a couple. अगर दोनों के एंड से कपल एक्ट कर रहे होंगे तो उसका Bending moment Diagram कुछ ऐसा बनेगा जो हमने यहाँ बना रखा है, ये रहा। तो Bending moment Diagram of one let से हम लोग यहाँ क्या ले रहे हैं, Bending moment Diagram वन, हमने यहाँ वन कंसिडर किया है। अब plus the Bending moment Diagram of two, ठीक है। तो जी ये जो कपल का जो हम लोग का Bending moment Diagram है ये है क्या एक्चुअली में, एक्चुअली में है क्या ये हॉगिंग। तो हॉगिंग क्या देगा हमें, नेगेटिव, ठीक है। तो ये क्या है, negative Bending moment Diagram due to hogging. तो अब क्या होगा, अभी जो हमने बॉक्स में बना रखा है वो उस पर फॉलो करें एक बार के लिए, तो क्या हो जाएगा, this plus this implies this solution. तो ये कॉम्बाइंड Bending moment Diagram है, किस किस किसके केस के लिए, एक फिक्स के केस के लिए, एक सिंपली सपोर्टेड केस प्लस एक कपल का केस, दोनों को कॉम्बाइन करेंगे तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो ये आ जाएगा, ठीक है। हम लोग कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हैं, area moment method. तो बहुत सिंपल है। अब हम लोग फाइनली स्टेप्स की ओर प्रोसीड करते हैं। तो सबसे पहला काम क्या था हमें हमारा यहाँ पे, to draw the Bending moment Diagram. तो हमने यहाँ पे क्या बना रखा है, Bending moment Diagram बना लिया फॉर SSB, जो कि हमने आपको दिखा रखा। उसके बाद क्या, फॉर द कपल, जो कि आपने देखा अभी, ठीक है। Second step, find area of Bending moment Diagram and moment of bending moment, ठीक है। सेकंड स्टेप को देखने ये थोड़ा सा लेंदी है। अब यहाँ पे आप डायग्राम में देख रहे होंगे हमने क्या बना रखा है। इस डायग्राम का बनाने का एक ही हमारा ऑब्जेक्टिव है कि मोमेंट का इक्वेशन को हम लोग फाइंड आउट करेंगे। So R A will be W L by six and R B will be W L by three, जो कि हमने फाइंड आउट कर रखा है। ये रिएक्शन फोर्स हमने डायरेक्ट लिखे हैं, आप डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो उसको आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, आर ए का W L by six and W L by three, तो हमने क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक एलिमेंट्री पोर्शन लिया है हमने यहाँ पे एक्स, तो क्या हो जाएगा W X by L and ये क्या हो जाएगा डिस्टेंस एक्स, ठीक है। अब मोमेंट की इक्वेशन, मोमेंट की इक्वेशन को हम लोग यहाँ पे, आ, हमने कैसे बनाया वो देखना है। तो अब moment at any distance x क्या होगा, this is the force into perpendicular distance, जो कि हमने एक रेड के मार्क करके रखा है। तो क्या होगा, डब्ल्यू एल बाई सिक्स और we can say R A into perpendicular distance x minus half into base into height. This is the force and this is the perpendicular distance. इस बेस से यहाँ क्या डिस्टेंस हो जाएगा, एक्स बाई थ्री। सो क्या हो जाएगा, force into perpendicular distance. So force into perpendicular distance, upward force into perpendicular distance minus the downward force into perpendicular distance, ठीक है। हमारा क्या है ये एम एक्स क्या है, मोमेंट का इक्वेशन।
ठीक है। अब पहला क्या है, हमने क्या लिखा है, area of bending moment A one, ठीक है, area of bending moment diagram A one. तो area of bending moment diagram होगा क्या, ये हमने ए वन कंसिडर किया है ना, ये क्या है, थ्री डिग्री कर्व। तो फ्रॉम द इंटीग्रेशन हम लोग क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, ए वन। तो क्या हो जाएगा डब्ल्यू एल बाई सिक्स, उसको किसको यूज़ कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, मोमेंट की इक्वेशन। तो मोमेंट की इक्वेशन क्या हो जाएगी, W L by six, W L by six into X minus W X cube by six L into D X. कहाँ से इंटीग्रेट करना है, फ्रॉम जीरो टू एल। अब अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो you will get W L by six into X square by two minus W by six L into X to the power four by four, ठीक है। अब जीरो टू एल है तो एल का वैल्यू पुट करें और जीरो का वैल्यू पुट करें, you will get the answer A one equals to W L cube by twenty four. किसका एरिया है ये, एरिया वन, जो कि हमने यहाँ कंसिडर कर रखा है, ठीक है। अब इसके बाद, अब इसके बाद क्या है, area of bending moment diagram A two. तो area of bending moment diagram A two है क्या, ये है area of bending moment diagram A two. तो यहाँ पे क्या होगा, A two is equals to half into base into height, half into base into height, ठीक है। अब क्या है, plus half into base into height, ठीक है, एल। इसको सॉल्व करेंगे तो आप क्या फाइंड, फाइंड आउट करेंगे, half into M A plus M B, ठीक है। अब हमें क्या इक्वेशन को जनरेट करना है, A one equal to A two. ये आया कैसे, एक इक्वेशन जो हम सॉल्व कर सकते हैं, theta two minus theta one equal to A one plus A two. So theta two क्या होगा, स्लोप, तो फिक्स्ड सपोर्ट में स्लोप तो जीरो होता है, so theta will become also zero and theta one will also zero. So A one equal plus A two, तो प्लस ए टू बेसिकली है क्या, area two. So area two यहाँ पे है क्या, ये नेगेटिव में आएगा ड्यू टू हॉगिंग, तो area one plus under bracket minus A two हो जाएगा। So similarly A one equal to A two लिख सकते हैं, ठीक है। अब एरिया वन ये वाला वैल्यू यहाँ पे और ए टू जो ये वाला वैल्यू है यहाँ पे आप लिख दें, ठीक है। Area one equal to area two, ये हो गया हम लोग का इक्वेशन नंबर वन। अभी हम लोग स्टेप टू को ही फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं, अब हमने क्या बता रखा था कि taking net moment at A for bending moment diagram, ठीक है। अब ये जो Bending moment Diagram हम बना, हमने बना रखा है, जैसे ए वन और diagram one and diagram two, and इस डायग्राम से रिलेटेड हम लोग क्या लेंगे, इस पॉइंट पे क्या लेंगे, नेट मोमेंट जीरो ले लेंगे, ठीक है। या फिर हम लोग कर सकते हैं कि इस पॉइंट पे मोमेंट और इसके अबाउट, इस पॉइंट के अबाउट और इस डायग्राम में इस पॉइंट के अबाउट को इक्वल कर देंगे। सिमिलरली आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, एलिमेंट्री पोर्शन लेंगे तो उसका जो, जो हम लोग का पोर्शन होगा, ठीक है, तो let net moment for one, तो क्या हो जाएगा W L by six into X, वही मोमेंट की इक्वेशन है, into the perpendicular distance, this is X, ठीक है। So W L by six into X जो कि मोमेंट की इक्वेशन है, इंटू एक्स डी एक्स, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करें, so you will get the answer Moment of one, moment of area, area, moment किसका है, Bending moment Diagram का मोमेंट है, ठीक है, at net moment at A. तो क्या हो जाएगा वन पे, अगर वन की बात करें तो वन कौन सा है, ये वाला वन है, क्या हो जाएगा W L to the power four by forty five, this value, ठीक है। अब एम वन निकल गया, अब सिमिलरली एम टू क्या हो जाएगा, एम टू देखते हैं, ठीक है, एम टू, तो net moment at A for two, हमने डायग्राम टू देख रखा है, ठीक है, टू देखते हैं कैसे सॉल्व हमने सॉल्व किया है, ठीक है, हाँ ये, ये क्या है टू, सो क्या हो जाएगा M at two half into base into height L, this is the force and this is the perpendicular distance from this point L by three, similarly L by three plus half into base into height, half into M B into L, this is half into M B into L, half into base into height into perpendicular distance two by three of L. So इस पॉइंट से इस ट्रायंगुलर के लिए जो कि हमने क्या बना रखा है, बी बना रखा है, ठीक है, इसलिए हमने यहाँ एम ए और एम बी लिख रखा है, ठीक है। तो एक्चुअली एम ए और एम बी इसके लिए ये वाला एम ए और एम बी है, हमने स्मॉल लिख रखा है, आप कंफ्यूज मत हो जाना। बस यहाँ पे जो हमने डायग्राम बनाया ना, ये ए और बी बस डिनोट किया है, ठीक है, for this, this triangle and this for this triangle. So two by three of L क्या हो जाएगा, इस पॉइंट से two by three of L, ठीक है। अब एम टू आ गया, क्या आ गया आपका, L square by six M A plus two M B. ये M A M B small M B ये वाला नहीं है, <clears throat> यहाँ पे जो है थोड़ा सा, अ, लिख रखा है मैंने, लेकिन यहाँ पे क्या, क्या होगा, capital A and capital B, ठीक है, और we can say M F A B और एन एम एफ बी ए, ठीक है, बात वही है। अब, अब यहाँ पे दो इक्वेशन आ गई, उसके बाद इन दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व करें, जैसे मैंने सॉल्व किया है, ये तो मैंने अपने मेथड से सॉल्व किया, आप कोई भी अभी मेथड लगा सकते हैं। हमने एलिमिनेशन यूज़ किया, आप सब्सटीट्यूशन यूज़ कर सकते हैं, वैल्यू फाइंड आउट करें। उसके बाद एम बी का जो वैल्यू है आप यहाँ पे देख रहे हैं क्या आ जाएगा, W L square by twenty which is positive and M A equals to W L square by thirty, जो कि हमने यहाँ लिख रखा है। अब, अब बात बताते हैं आपको यहाँ पे, ठीक है, स्टेप्स में आते हैं। क्या किया मैंने, find area of bending moment diagram निकाल लिया and moment of bending moment diagram, ठीक है। अब जनरेट भी कर लिया इक्वेशन और सॉल्व भी कर दिया, ठीक है, जो कि एम ए और एम बी का वैल्यू आ गया, जो कि क्या है, Fixed End Moment है। फाइनली क्या बना सकते हैं हम लोग, Bending moment Diagram combined. सो यहाँ पे क्या है, ये कॉम्बाइंड Bending moment Diagram है, एज यू कैन सी। तो ये कॉम्बाइंड Bending moment Diagram है, तो दिस साइड क्या होगा, W L square by twenty and W L square by thirty. So finally fixed end moment will become M F A B is equals to minus W L square by thirty due to minus is due to anti-clockwise and M F B A is equals to W L square by twenty due to clockwise, ठीक है, this is plus. So ये रहा आपका fixed end moment for the UVL case, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। So please subscribe my channel.
Thank you.